नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जनरल साइंस के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और ये जो क्वेश्चंस होंगे botany के होंगे। 45 क्वेश्चंस हम लोग आपके सामने लेके आए हैं और ये सारे competitive exams जो कि आपका स्टेट पीसीएस का हो या ओपी, ओपीएससी हो, ठीक है, ओएसटीईटी का हो या एएसओ का एग्ज़ाम जो आने वाला है या बाकी और कोई भी स्टेट गवर्नमेंट के एग्ज़ाम्स हैं, सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशंस के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है most of the desert plant bloom during night because. देखिए जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं वो मेनली जो ब्लूमिंग उनमें होती है वो कब होती है, रात में होती है। तो यही पूछा गया ऐसा क्यों होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है their blooming is controlled by low temperature, बिल्कुल ही गलत है। सेकंड में कहा गया they are sensitive to phases of moon, क्या फेजेज ऑफ मून से वो सेंसिटिव होते हैं डेजर्ट के प्लांट्स, ये भी गलत है। थर्ड में कहा गया desert insects eat away flowers during the day time, क्या डेजर्ट के इंसेक्ट्स जो हैं वो फ्लावर्स को खा जाएंगी दिन के समय, तो ये भी गलत है। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है और इसका सही आंसर क्या कह रहा है, the desert insects are active during the night time. तो जो डेजर्ट इंसेक्ट्स होती हैं वो नाइट टाइम के दौरान एक्टिव होती हैं, जिसकी वजह से पॉलिनेशन आसानी से हो सकता है, इसलिए ब्लूमिंग होती है रात में। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर टू, देखिए क्या कह रहा है। सेकंड क्वेश्चन में कहा गया living organism require at least twenty seven elements of which fifteen are metals. तो देखिए जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको 27 एलिमेंट्स की ज़रूरत होती है और जिसमें से 15 एलिमेंट्स कैसे हैं, मेटल्स हैं और बाकी मेटल्स नहीं हैं। Among those required in major quantities include, तो देखिए जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं या जो मेजर क्वांटिटीज़ में रिक्वायर होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स को, तो ये पोटेशियम रिक्वायर्ड है, सोडियम रिक्वायर्ड है, मैग्नीशियम और कैल्शियम। तो याद रखिएगा जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको चार मेनली, अ, ऐसे एलिमेंट्स हैं जो रिक्वायर्ड होते हैं, जिसमें पोटेशियम पहला है, दूसरा सोडियम है, तीसरा मैग्नीशियम और चौथा क्या है, कैल्शियम है। ये चारों की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए थर्ड में कहा गया it is possible to produce seedless tomato fruits by. तो देखिए जो टमाटो फ्रूट आपने देखा होगा टमाटर के अंदर छोटी-छोटी सी बीज होती है, तो अगर कोई ये चाहता है कि उसमें बीज ना हो, ठीक है, सीडलेस टमाटो ग्रो करना चाहता है तो कैसे कर सकता है, ठीक है। तो एक हार्मोन होता है जिसका नाम है ऑक्सिन, तो अगर ऑक्सिन को, अ, स्प्रे किया जाता है फ्लावर्स पे तो ऐसा हो जाता है। तो ऑक्सिन को अगर स्प्रे किया जाएगा, ऑक्सिन एक हार्मोन है, हार्मोन को अगर फ्लावर्स पे, जो टमाटो के फ्लावर्स निकलते हैं उस पर स्प्रेड कर दिया जाएगा, ठीक है, तो क्या होगा, स्प्रे कर दिया जाएगा तो जो टमाटो निकलेगा, टमाटो के जो फ्रूट निकलेगा वो कैसा होगा, वो सीडलेस होगा, मतलब उसमें बीजें नहीं होंगी। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं, मैच द कॉलम बोला गया, अब इसको मैच करना है, जैसे फोटोसिंथेसिस है, मिनरल अपटेक है, ठीक है, रेस्पिरेशन और प्रोटीन सिंथेसिस है, इसको मैच करना है। यहाँ पर लिस्ट टू दी गई है इसमें से।
तो पहला फोटोसिंथेसिस अगर देखें तो फोटोसिंथेसिस मैच हो जाएगा किसके साथ में, क्लोरोप्लास्ट के साथ में। फोटोसिंथेसिस मेनली अगर आप देखेंगे किसकी प्रेजेंस में हो सकता है तो क्लोरोफिल की प्रेजेंस में होगा। और क्लोरोफिल को मतलब क्लोरोफिल जो है वो किससे बनता है, तो एक क्लोरोप्लास्ट है, ग्रीन कलर का पिगमेंट है जिसको क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, और उसी में ही क्लोरोफिल पाया जाता है। तो ए किससे मैच हो जाएगा, ए टू से मैच हो जाएगा। इसके बाद बी वाला देखेंगे, बी वाले में देखिए मिनरल अपटेक कहा गया है। तो मिनरल्स कैसे जाते हैं, मिनरल्स का कैसे लेते हैं प्लांट्स, तो ये लेते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू। रेस्पिरेशन कहाँ पर होता है, तो रेस्पिरेशन जो फिनोमेना है ये कहाँ पर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। और याद रखिएगा जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसको power house of the cell भी कहते हैं। और इसमें जो एनर्जी रिलीज़ होती है वो फॉर्म, जो फॉर्म होती है एनर्जी की वो होती है एटीपी। ठीक है, तो एटीपी के फॉर्म में एनर्जी रिलीज़ होती है। एटीपी का मतलब होता है एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट। नेक्स्ट पे आते हैं प्रोटीन सिंथेसिस किस में होता है, तो प्रोटीन सिंथेसिस के लिए हेल्प करता है कौन, राइबोसोम्स। तो इसमें जो बी फोर्थ ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। तो कैसे हमने मैच कर दिया, तो फोटोसिंथेसिस को मैच कर दिया क्लोरोप्लास्ट से, मिनरल अपटेक को मैच किया प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया और प्रोटीन सिंथेसिस राइबोसोम्स। तो इस तरीके से मैच हो जाएगा। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन में कहा गया which one of the following is a modified stem. तो आपको बताना है इनमें से कौन सा ऐसा है जो एक मॉडिफाइड स्टेम है। ठीक है, तो मॉडिफाइड स्टेम इसमें से देखेंगे तो पोटैटो जो है ये क्या है, मतलब आलू जो होता है वो क्या होता है, एक मॉडिफाइड स्टेम होती है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया which one of the following type of micro organism is most widely used in industries. देखिए इंडस्ट्रीज़ में आपको बताना है सबसे ज़्यादा माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा यूज़ होता है। तो देखिए बैक्टीरिया तो यूज़ होता ही है, माइक्रो एल्गे और फंजाई भी यूज़ होते हैं। तो इसमें जो डी ऑप्शन है this will be the correct answer, that is bacteria भी यूज़ होता है, माइक्रो एल्गे भी यूज़ होता है और फंजाई भी यूज़ होता है। देखिए माइक्रो एल्गे और फंजाई अगर आप देखेंगे तो ये मेनली जो एंटीसेप्टिक्स जो एंटीबायोटिक्स होते हैं उसको बनाने में यूज़ करे जाते हैं। और जो बैक्टीरिया है इससे कई सारे इंपॉर्टेंट फर्टिलाइज़र में मेनली इसको यूज़ किया जाता है, जैसे ब्लू ग्रीन एल्गे हो गया। मतलब बैक्टीरिया में भी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे इसके यूजेस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में देखेंगे सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब सेवेंथ क्वेश्चन को अगर आप देखें तो इसमें मैच द कॉलम है। तो मैच द कॉलम बहुत ही आसान है। फ्रूट क्या होता है, तो फ्रूट आपको पता होगा, फ्रूट होती है एक ओवरी। ठीक है, मतलब राइपेंड ओवरी होती है, मैच्योर्ड ओवरी होती है। सीड क्या होता है, तो सीड ओव्यूल होता है। वुड क्या होता है, वुड एक स्टेम होती है। और स्टार्च क्या होता है, स्टार्च होता है लीफ में। ठीक है, तो इस तरीके से इसको भी आप मैच कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ पे आते हैं। एट्थ क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है। एट्थ क्वेश्चन कह रहा है which one of the following statement regarding starch and cellulose is not correct. तो स्टार्च और सेलुलोज से रिलेटेड आपको बताना है कौन सी बात करेक्ट नहीं है। ठीक है, तो याद रखिएगा जो स्टार्च है और सेलुलोज है ये दोनों आयोडीन मतलब आयोडीन के साथ टेस्ट नहीं देंगे, ये आपको समझना है। ठीक है, स्टार्च तो देगा टेस्ट, लेकिन जो सेलुलोज है, ठीक है, वो आयोडीन के साथ टेस्ट नहीं देता है। अब इसको देख लेते हैं ऐसा क्यों होता है, तो इसके बारे में देखिए एक्सप्लेनेशन यहाँ दिया गया है।
एमाइलोज इन स्टार्च, देखिए स्टार्च में क्या होता है, स्टार्च में होता है एमाइलोज, ठीक है, स्टार्च में क्या होता है, एमाइलोज होता है, और यही एमाइलोज रिस्पॉन्सिबल होता है किस चीज़ के लिए, ब्लू कलर देता है किसके साथ में, आयोडीन के साथ में। तो आयोडीन का जो टेस्ट होता है स्टार्च का, वो किस वजह से हो पाता है, क्योंकि एमाइलोज प्रेजेंट होता है स्टार्च में। लेकिन अगर आप देखेंगे एमाइलोज जो है वो सेलुलोज में प्रेजेंट नहीं है, और क्योंकि सेलुलोज में प्रेजेंट एमाइलोज नहीं है, इस वजह से ब्लू कलर का टेस्ट, अ, स्टार्च तो देगा लेकिन सेलुलोज नहीं देगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आएंगे एर्गोटिज्म, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा आता है एर्गोटिज्म जो है वो कैसी डिजीज़ है, वो क्या होता है। तो एर्गोटिज्म एक बीमारी है, वो किसकी वजह से होती है, तो कंटेमिनेटेड ग्रेन्स जब आप कंज्यूम करते हैं, ठीक है, कंटेमिनेटेड ग्रेन्स में कंटेमिनेटेड सीरियल्स आ जाएगा, तो इन सब चीज़ों को जब कंज्यूम किया जाता है तो एक दिक्कत आती है जिसको कहते हैं एर्गोटिज्म। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर टेंथ देखते हैं। टेंथ में कहा गया, अब देखिए यहाँ पर ईयर भी दिए गए हैं, मेनली ये सिविल में पूछे गए हैं क्वेश्चंस, तो ये कब कब पूछे गए हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ में कहा गया which one of the following is a useful functional association between fungi and the roots of higher plants. तो देखिए फंजाई और जो रूट्स होते हैं बड़े-बड़े प्लांट्स के, उनके बीच में जो एसोसिएशन है वो किस में होता है, ठीक है, functional association, which of the following is useful functional association, इन दोनों में जो होता है उसको क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं माइको, माइकोरिजा, ठीक है, माइकोरिजा कहते हैं इसको। अब एक बार देख लेते हैं माइकोरिजा होता क्या है, ठीक है। तो माइकोरिजा जो है एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है किसके किसके बीच में, फंगस के बीच में और वैस्कुलर प्लांट जो होते हैं, बड़े-बड़े जो प्लांट्स होते हैं, ठीक है, उनके बीच में माइकोरिजा एक क्या होता है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, ठीक है। अब माइकोरिजा जो है वो क्या कर, इसमें होता क्या है कि जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो प्लांट से, अ, माइकोरिजा को मिल जाते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, और रिटर्न में क्या करता है फंगस जो है हेल्प करता है प्लांट को किसमें, वाटर सप्लाई करता है और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट मिनरल्स भी सप्लाई करता है, कौन, फंगस, ठीक है। तो इस तरीके से फंजाई और माइकोरिजा के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बना रहता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, which one of the following organism can serve as bio fertiliser for rice crop. तो राइस क्रॉप के लिए बायो फर्टिलाइजर का काम कौन करेगा ये आपको बताना है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो जो बायो फर्टिलाइजर है राइस क्रॉप के लिए वो कौन सा है, तो बी जी ए है, मतलब ब्लू, ब्लू ग्रीन एल्गे हो जाएगा। तो इसमें ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, phytotron is a facility to. अब देखिए फाइटोट्रॉन क्या होती है, फाइटोट्रॉन एक प्रोसेस है, वो क्या होता है, ठीक है, तो प्लांट को ग्रो करना लेकिन एक कंट्रोल्ड कंडीशन में, इसको कहते हैं फाइटोट्रॉन, ठीक है। तो फाइटोट्रॉन क्या होती है, कंडीशन होती है जिसमें प्लांट्स को ग्रो किया जाता है और कैसी कंडीशन में, कंट्रोल्ड कंडीशन में ग्रो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन्थ। इसमें कहा गया soft drinks such as colas contain significant quantities of dash. देखिए जो कोला होता है, ठीक है, जो सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं जैसे को कोला हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारी सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं, तो उसमें मेनली क्या होता है, तो उसमें होता है कैफीन। क्या होता है, कैफीन होता है।
अब यहाँ पर एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। जो कोकोआ है, कोकोआ में क्या होता है, कैफीन होता है, कार्बोनेटेड वाटर होता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज होते हैं, ठीक है, कोला का एक्सट्रैक्ट होता है और कैरम कलर, कैरमल का कलर होता है। तो ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं किसमें, कोकोआ में। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट में देखते हैं क्या बोला गया। Canola refers to special type of oil seed mustard varieties breed for human consumption. तो देखिए कनोला नाम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक कह सकते हैं स्पेशल टाइप है, वैरायटी है एक, किसकी, मस्टर्ड की एक वैरायटी है और ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। अब आपको बताना है इसकी मेन कैरेक्टरिस्टिक जो है वो क्या होती है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स होती है कनोला की वो क्या होती है, low uric acid content. Uric, uric जो एसिड है, यूरिक जो एसिड है वो कम से कम से कम होता है इसमें, यही इसकी मेन खासियत है। तो इसमें डी ऑप्शन जो है that is the correct answer. ठीक है, यहाँ पर कनोला के बारे में बताया गया है जो कनोला ऑयल होता है लोवेस्ट इन सैचुरेटेड फैट, जो सैचुरेटेड फैट होता है वो इसमें सबसे कम होता है और जो ओमेगा थ्री, अ, फैटी एसिड होता है वो इसमें सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, it is high in omega three fatty acid, ये चीज़ याद रखिएगा। एंड मोनोसेचुरेटेड फैट भी इसमें ज़्यादा होता है, which are found in nuts and for healthy for heart. Mainly कहाँ पर पाए जाते हैं, तो जो ओमेगा थ्री आप देख रहे हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड हो गया, मोनोसेचुरेटेड फैट्स हो गए, कहाँ पाए जाते हैं, नट्स में पाए जाते हैं। और जो नट है, मूंगफली है, वो मेनली हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। मतलब ये जो चीज़ें पाई जाती हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड हो गया, मोनोसेचुरेटेड फैट्स हो गया, ये मेनली हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा करता है, इसको हार्ट के लिए बहुत हेल्दी होता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कहा गया which organelle in cell other than nucleus contains DNA. तो डीएनए का मतलब होता है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। अब ये न्यूक्लियस में तो होता है, न्यूक्लियस के अलावा आपको बताना है कहाँ पर होता है, तो ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। तो इसमें डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आते हैं, athlete's foot is a disease caused by. अब जो एथलीट फुट डिजीज़ है वो किससे होती है आपसे पूछा गया इस क्वेश्चन में, तो मेनली होती है किससे, फंगस से होती है। ठीक है, तो किससे होती है, फंगस से होती है, तो इसका बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अब जो फंगस है उसका क्या नाम है, तो पैरासिटिक फंगस से होती है और उसका जीनस जो होता है वो ट्राइक्लो, ट्राइकोफाइटन होता है, ये भी याद रखिएगा। इसमें होता क्या है कि स्केलिंग मतलब, मतलब इचिंग होता है, बहुत ज़्यादा खुजली होती है, दाग पड़ जाता है, ठीक है, ये सब सिम्टम्स होते हैं कुछ इस डिजीज़ के। और मेनली उन एरियाज़ में होता है जहाँ पर लोग बिल्कुल नंगे पैर चलते हैं और साथ ही साथ बहुत मॉइस्ट एरियाज़, मतलब जहाँ पर वाटर का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है एटमॉस्फेयर में, कह सकते हैं सॉइल में। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं एपीफाइट जो होते हैं वो क्या होते हैं, एपीफाइट्स के बारे में पूछा गया है। ये ऐसे प्लांट हैं which depends on other plants for. तो एपीफाइट्स जो हैं ये कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो दूसरे प्लांट पे डिपेंड तो करते हैं, लेकिन किस चीज़ के लिए, तो मैकेनिकल सपोर्ट के लिए डिपेंड करते हैं। ठीक है, मैकेनिकल सपोर्ट के लिए जो प्लांट दूसरे प्लांट पे डिपेंड करते हैं उनको एपीफाइट्स कहा जाता है। अब एपीफाइट के बारे में थोड़ा देख लेते हैं क्या बताया गया है। An epiphyte is a plant normally grows on another plant. तो देखिए एपीफाइट एक तरीके का प्लांट होता है जो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो कर जाता है। ठीक है, मतलब उसके ऊपर आके चढ़ जाएगा।
ये पैरासिटिक नहीं होता, ये आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समझना, पैरासिटिक नहीं होता। पैरासिटिक क्या होते हैं, जो दूसरे के ऊपर चढ़ तो जाएंगे और उन्हीं से न्यूट्रिशन भी ऑब्टेन कर लेंगे, लेकिन एपीफाइट्स न्यूट्रिशन ऑब्टेन नहीं करता है। वो क्यों चढ़ता है? वो सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट, मैकेनिकल सपोर्ट के लिए चढ़ता है और कोई भी उसका काम नहीं होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया इन अ बाईसेक्सुअल फ्लावर, तो एक बाईसेक्सुअल फ्लावर है, if androecium and gynoecium mature at different times the phenomena is known as. तो देखिए होता क्या है कि एंड्रोशियम जो मेल का है मेनली, ठीक है, जो एंड्रोशियम है वो मेनली मेल में होता है, और यहाँ पर जो गाइनोशियम है ये फीमेल का है, और ये दोनों दोनों मैच्योर जो होंगे वो अलग-अलग टाइम पे अगर मैच्योर होते हैं तो इससे होता क्या है कि, अ, मतलब सेल्फ पॉल-, मतलब पॉलिनेशन नहीं हो पाता, ठीक है, और क्योंकि पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा तो इस प्रोसेस को कहते हैं, तो इसको कहते हैं डाइकोगैमी, तो इसको डाइकोगैमी कहा जाएगा, ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। ये बाईसेक्सुअल फ्लावर में होता है मेनली। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या कहा गया। क्वेश्चन नंबर 19 है। क्वेश्चन नंबर 19 में कहा गया कंसीडर द फॉलोइंग प्लांट्स। तो आपको देखिए तीन प्लांट्स दिए गए हैं मेनली, अब चार प्लांट्स दिए गए हैं मेनली, आपसे बताना है which of these plants are propagated by stem cutting. तो स्टेम कटिंग से कौन-कौन प्रोपिगेट हो सकता है ये आपको बताना है। तो बॉगेनविलिया जो है ये भी हो सकता है, कार्नेशंस भी हो सकता है, ग्रेप्स भी हो सकता है, कोकोआ भी, मतलब यहाँ पर अगर देखें कोकोआ जो है, ठीक है, कोकोआ हो सकता है, लेकिन अगर देखा जाए ये जो कार्नेशंस है ये नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसमें 1 3 4 जो है this is, these are the correct answer. तो बॉगनविला हो सकता है, कोकोआ हो सकता है और ग्रेप्स हो सकता है। किससे? स्टेम कटिंग प्रोसेस से। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखेंगे। ट्वेंटी में देखिए क्या कहा गया। ट्वेंटी क्वेश्चन कह रहा है the common blue green algae Spirogyra and Ulothrix are found in both fresh water ponds and ocean. तो देखिए यहाँ पर कुछ आपको अगर देखा जाए, कुछ आपको, अ, ऑर्गेनिजम्स दिए, जैसे ब्लू ग्रीन एल्गे दिया गया है, स्पाइरोगाइरा दिया गया है, यूलोथ्रिक्स दिया गया है, और ये बताया गया है कि ये फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं, पॉन्ड्स मतलब तालाब में मिलते हैं, और ओशन मतलब समुद्र में मिलते हैं, ठीक है। तो ये बात जो है, ये बात जो है बिल्कुल सही तो है, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये ब्लू ग्रीन एल्गे नहीं है। तो स्पाइरोगाइरा हो गए, यूलोथ्रिक्स हो गए, ये एल्गे तो हैं लेकिन ये ब्लू ग्रीन एल्गे नहीं है, तो ये ऑप्शन इसीलिए आपका गलत हो जाएगा। सेकंड देखिए, सेकंड ऑप्शन क्या कह रहा है, तो chameleon can look ahead with one eye. देखिए चामिलियन आप लोग ने देखा होगा मेनली गिरगिटान होता है, और ये एक आंख से आगे देख सकता है and at the same time look behind with another, और दूसरी आंख से पीछे भी देख सकता है। ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। इसका मतलब वो आगे और पीछे दोनों ही देख सकता है, एक आंख से वो आगे देखेगा और दूसरे आंख से वो पीछे देखेगा। तो ये जो ऑप्शन है सही है, तो इसमें ओनली टू मतलब सेकंड ऑप्शन उसमें सही है और फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है। अब असर्शन और रीज़न को देख लेते हैं। असर्शन में पहला स्टेटमेंट देखिए, असर्शन में क्या कहा गया, unsaturated fats are more reactive compared with saturated fats. बिल्कुल सही बात है कि जो अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं मेनली इसमें आप देखेंगे तो इसमें जो कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड होती है अनसैचुरेटेड में डबल बॉन्ड होगी या तो कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगी, इसीलिए बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। लेकिन सैचुरेटेड फैट में जो कार्बन कार्बन बीच में बॉन्ड होती है वो सिंगल बॉन्ड होती है, इसीलिए रिएक्टिव नहीं होते हैं।
यहाँ असर्शन इसका मतलब सही है, रीज़न में क्या कहा गया, unsaturated fats have only single bonds. ये बात बिल्कुल गलत है, अनसैचुरेटेड फैट में सिंगल बॉन्ड नहीं होती है, सैचुरेटेड फैट में सिंगल बॉन्ड होती है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे असर्शन तो सही है लेकिन रीज़न क्या है, गलत है। तो assertion is true but reason is false. तो इसमें ऑप्शन नंबर सी जो होगा that will be the correct answer. Question number twenty second देखते हैं। ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन ट्वेंटी सेकेंड में कहा गया molasses is a by product of sugar production process. तो जो मोलासेस है ये बाई प्रोडक्ट होता है किसका, शुगर प्रोडक्शन प्रोसेस का ये बाई प्रोडक्ट होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो मोलासेस जो हैं वो रिलीज़ होते हैं, मतलब निकलते हैं, जो शुगर का प्रोडक्शन होता है उसमें से मोलासेस निकलते हैं। मोलासेस को मेनली हम लोग यूज़ करते हैं पेपर बनाने के लिए और कहीं ना कहीं बहुत सारे और भी काम होते हैं जिसमें इसको यूज़ किया जाता है। बगैसे, बगैस जो है इसका भी, और ये भी हम लोग को ऑब्टेन होता है कहाँ से, शुगर मिल से ऑब्टेन होता है, बिल्कुल सही है। और इसको फ्यूल की तरह यूज़ किया जाता है बॉयलर में। बॉयलर का मेनली काम होता है यहाँ पर जो स्टीम, आप लोग ने स्टीम पावर प्लांट देखा होगा, थर्मल पावर प्लांट देखा होगा, तो वहाँ पर बगैस को हम लोग यूज़ कर सकते हैं कोल की जगह पे, ठीक है, क्योंकि कोयला भी क्या करता है, कोयला भी पानी को गर्म करेगा, जलेगा तो हीट निकलेगी। इसी तरीके से बगैस जो है वो भी जब जलता है तो इसमें से हीट रिलीज़ होती है और इसको बॉयलर्स में यूज़ किया जा सकता है वाटर को हीट करने के लिए, मतलब स्टीम को जनरेट करने के लिए। और ये शुगर फैक्ट्री से हमें मिलता है, बिल्कुल सही है, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट में क्या कहा गया, sugar can be only produced from sugar cane as raw material. Sugar cane, sugar जो है क्या वो सिर्फ और सिर्फ शुगर केन से ही मिल सकती है? चीनी याद रखिएगा सिर्फ गन्ने से ही नहीं मिलती है, एक होता है बीट, ठीक है, क्या होता है, शुगर बीट होता है, ठीक है, शुगर बीट से भी जो शुगर की प्रोसेसिंग होती है। तो यहाँ पर ये जो थर्ड ऑप्शन है गलत हो जाएगा, बाकी फर्स्ट और सेकंड जो है they are the correct answer. तो इसमें वन एंड टू इसमें सही हो जाएंगे, वही चीज़ नीचे बताई भी गई है। नेक्स्ट पे आते हैं, ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन में क्या कहा गया है, असर्शन और रीज़न इसमें भी दिया गया है। सबसे पहले असर्शन देख लेते हैं। असर्शन में कहा गया cellulose is used in making shatter proof glass. देखिए सेलुलोज को कहाँ यूज़ किया जाता है, तो शैटर प्रूफ ग्लास बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, बिल्कुल सही बात है, सेलुलोज उसमें मिक्स किया जाता है। और रीज़न क्या दिया गया, polysaccharides are non soluble in water. जो पॉलीसेकेराइड्स होते हैं, सेलुलोज क्या है, पॉलीसेकेराइड है और ये वाटर में सॉल्यूबल नहीं होता है, इसीलिए क्या करते हैं इसको शैटर प्रूफ ग्लास बनाने में यूज़ करते हैं। तो इसमें असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है और एक्सप्लेनेशन भी सही है। तो इसमें ए ऑप्शन जो है that will be the correct answer. Next पे आते हैं, next question, question number twenty four देखेंगे। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है which one of the following part of pitcher plant becomes modified into pitcher. अब देखिए आपको बताना है पिचर प्लांट का कौन सा ऐसा पार्ट होता है जो आगे चल के मॉडिफाइड हो जाता है, मॉडिफाइड होकर वो पिचर बना लेता है। तो मेनली लीफ होता है, ठीक है, याद रखिएगा क्या होता है, लीफ होता है। बहुत अच्छा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं, इसमें कहा गया which of the following type of lights are strongly absorb by plant. तो देखिए आपको बताना है कि प्लांट जो है सबसे ज़्यादा कौन सी लाइट को एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, तो मेनली अगर आप देखेंगे तो फोटोसिंथेसिस जो होता है वो 400 से सात साढ़े सात सौ नैनोमीटर तक होता है। ठीक है, फोटोसिंथेसिस इस लाइट की वेवलेंथ में होता है, मतलब साढ़े चार सौ से साढ़े सात सौ नैनोमीटर की जो लाइट की रेंज होती है उसमें होता है। और ये जो वेवलेंथ है ये किसकी होती है, तो रेड और ब्लू कलर की होती है, इसीलिए जो एब्जॉर्प्शन होता है मेनली लाइट का वो किस कलर की लाइट का एब्जॉर्प्शन होता है, तो रेड और ब्लू लाइट का एब्जॉर्प्शन होता है। तो इसमें बी ऑप्शन जो है that will be the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर। अब यहाँ पे एक बात और याद रखिएगा, photosynthesis does not occur in infrared and ultraviolet rays, मतलब जो इंफ्रारेड रेज होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, तो उससे कभी भी फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें कहा गया कंसीडर द फॉलोइंग। आपको यहाँ पर चार चीज़ें दी गई हैं, बताना है क्या, which of the following are the source of methane. तो मीथेन के आपको बताना है इनमें से सोर्स क्या क्या है। तो पहला बोला गया राइस फील्ड्स, बिल्कुल सही है, राइस फील्ड्स में से मीथेन निकलती है, कोल माइनिंग से भी निकलती है, डोमेस्टिक एनिमल्स भी रिलीज़ करते हैं मीथेन गैस को, और वेटलैंड से भी मीथेन निकलती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number D will be the correct answer, that is one two three and four, मतलब सारे के सारे सही हैं। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं, which one of the following is an insectivorous plant. देखिए इंसेक्ट पे जो फीड करता है वो कौन है, वो है पिचर प्लांट। ठीक है, और पिचर प्लांट अगर आप देखेंगे ऐसे सॉइल में उगता है जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी बहुत ज़्यादा होती है। किसकी कमी होती है, नाइट्रोजन की कमी होती है। तो वो इंसेक्ट को क्यों खाता, इंसेक्ट को खाता क्यों है, इंसेक्ट को इसीलिए खाता है क्योंकि वो इंसेक्ट से नाइट्रोजन को ऑब्टेन करता है, मतलब नाइट्रोजन नाम का जो न्यूट्रिएंट है वो पिचर प्लांट को कहाँ से मिलता है, इंसेक्ट से ही मिलता है। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कह रहा है consider the following statements about probiotic food. अब देखिए प्रोबायोटिक फूड के बारे में आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो प्रोबायोटिक फूड क्या होता है, इसमें कुछ लिविंग बैक्टीरियाज होते हैं which is considered beneficial to humans. तो देखिए मेनली इसमें कुछ लिविंग बैक्टीरियाज होते हैं और ये बैक्टीरियाज हमारे लिए शरीर के लिए हार्मफुल नहीं है, यूजफुल बैक्टीरियाज होते हैं, बेनिफिशियल होते हैं, तो बिल्कुल सही है, प्रोबायोटिक फूड यही होता है। सेकंड में कहा गया probiotic food helps in maintaining gut flora. तो गट जो लाइनिंग है, गट जो फ्लोरा है उसको मेंटेन रखता है, ठीक है, उसको अच्छा बना के रखता है, याद रखिएगा। तो इसमें फर्स्ट और सेकंड दोनों ही ऑप्शन सही हो जाएंगे, तो इसमें both one and two are correct. Next पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ देखेंगे। ट्वेंटी नाइन में देखिए क्या कहा गया, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। फिर से आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं, फिर बताना है कौन सा इसमें सही है। तो देखिए पहला जो स्टेटमेंट है वो क्या कह रहा है, पहले स्टेटमेंट में कहा गया sweet orange plant is propagated by grafting technique. ठीक है, तो ये जो स्टेटमेंट दिया गया है पहला बिल्कुल सही है कि जो स्वीट ऑरेंज का प्लांट होता है, संतरे का जो पेड़ होता है, उसको ग्राफ्टिंग टेक्निक से प्रिपेयर किया जाता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि jasmine plant is propagated by layering technique, तो ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो इसमें फर्स्ट और सेकंड दोनों ही ऑप्शन सही हैं, तो इसमें both one and two are correct हो जाएगा। अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि ग्राफ्टिंग टेक्निक क्या होती है, लेयरिंग टेक्निक क्या होती है, उसके बारे में भी थोड़ी बातें यहाँ पर करी गई है।
तो grafting is the most common method of vegetative propagation. तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के लिए सबसे अच्छा, सबसे जो कॉमन मेथड है वो क्या है, ग्राफ्टिंग है। इसमें करते क्या हैं, दो प-, दो प्लांट्स लेते हैं, उनको ज्वाइन कर देते हैं, मतलब उनके कुछ पोर्शंस को कट करते हैं, स्टेम को कट करते हैं, उनको ज्वाइन कर देते हैं। और कुछ इस तरीके से ज्वाइन करते हैं कि जो पेड़ अब जो निकलता है वो सिर्फ एक ही पेड़ निकलता है, दो अलग-अलग नहीं निकलेंगे, सिर्फ एक ही निकलेगा। ठीक है, तो स्वीट ऑरेंज का जो प्लांट होता है वो इसी टेक्निक से प्रिपेयर किया जाता है। लेयरिंग टेक्निक क्या होती है, तो लेयरिंग एक और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की टेक्निक है। इसमें जो रूट्स होते हैं, roots are artificially induced on the stem branches before they are detached from the plant. तो देखिए इसमें जो रूट्स होती हैं वो कहाँ पर निकलती हैं, आर्टिफिशियली इसको इंड्यूस किया जाता है कहाँ पर, स्टेम में। ठीक है, बिफोर उसके बाद ये डिटैच हो जाती हैं, रूट पे गिरती हैं और फिर इसको मतलब इसमें से जैस्मिन प्लांट को निकाल लिया जाता है, मतलब जो प्लांट होता है वो इसमें ग्रो कर जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर दोनों ऑप्शन इसके सही हो जाएंगे, क्योंकि जैस्मिन जो है वो इसी मेथड से होता है, मतलब लेयरिंग मेथड से ही होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है in making the saffron spice, saffron मतलब केसर होता है, which one of the following part of plant is used. तो सैफ्रॉन को बनाने में जो पार्ट होता है प्लांट का कौन सा यूज़ होता है, तो स्टिग्मा यूज़ होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। और याद रखिएगा जम्मू एंड कश्मीर में, भारत में जो सबसे ज़्यादा सैफ्रॉन पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है, कश्मीर में पाया जाता है। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है given below are the names of four energy crops. तो देखिए चार एनर्जी क्रॉप्स के आपको नाम दिए गए हैं, कैन बी कल्टिवेट। अब इथेनॉल को प्रोडक्शन के लिए कौन सा इसमें कल्टीवेट किया जाएगा ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो इथेनॉल किससे बनता है ये आपको मेनली इस क्वेश्चन में बताना है। तो इथेनॉल किससे बनता है, तो इथेनॉल बनता है किससे, मेज़ से बनता है। तो इसमें जो बी ऑप्शन है ये मेनली सही हो जाएगा इसका, तो maize will be the correct answer of this question. ठीक है, अब ethanol is produced in India from maize, maize से तो बनता ही है, मेज़ मतलब मक्का होता है, शुगर केन से बनता है, स्टार्च और कॉर्न ग्रेन से बनता है। ठीक है, मेज़ जो है वो आसानी से अवेलेबल होता है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता, इसीलिए इकॉनमिक मतलब जो इकॉनमी होती है यह कह सकते हैं बहुत ज़्यादा महंगा नहीं होता, जिसकी वजह से फ़ायदा ज़्यादा होता है इसमें। नेक्स्ट बैंक क्वेश्चन नंबर थर्टी सेकेंड कह रहा है some species of plant are insectivorous why. तो वही चीज़ पूछी गई है कि कुछ प्लांट की स्पीशीज होती हैं इंसेक्टिवोरस, मतलब इंसेक्ट क्यों खाती हैं। वो इंसेक्ट इसलिए खाती हैं क्योंकि देखिए यहाँ पर बी ऑप्शन सही है, because they are adapted to grow in nitrogen deficient soil, क्योंकि वो कहाँ पर उगती हैं, ऐसे सॉइल में उगती हैं जहाँ पर नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा कमी होती है, तब वो इंसेक्ट को खाती है और इंसेक्ट से वो नाइट्रोजन की कमी क्या कर लेती हैं, दूर कर लेती हैं, उनसे नाइट्रोजन नाम का न्यूट्रिएंट ऑब्टेन कर लेती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे आते हैं। थर्टी थ्री में कहा गया मॉन एट सिक्सटी थ्री, तो देखिए कि वैरायटी है मॉन एट सिक्सटी थ्री मेज़ की वैरायटी है। ये मेनली अभी थोड़े दिनों पहले, मतलब कुछ दिन पहले तो नहीं, बहुत सालों पहले न्यूज़ में थी। अब आपको बताना है न्यूज़ में क्यों थी। ठीक है, तो मॉन नाम की जो वैरायटी है ये न्यूज़ में क्यों थी, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो यहाँ पर पहला दिया गया genetically modified dwarf variety which is resistant to रेजिस्टेंट टू ड्रॉट, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। तो देखिए पहले ऑप्शन में आपको ड्रॉट रेजिस्टेंट बोला गया, ड्रॉट रेजिस्टेंट नहीं थी, ये मेनली इंसेक्ट या पेस्ट रेजिस्टेंट थी। तो इसमें बी ऑप्शन जो है that will be the correct answer. Question number thirty fourth पे आते हैं। थर्टी फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, though coffee and tea both are cultivated on hill slopes. तो देखिए टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, ये दोनों चीज़ें कहाँ पर कल्टीवेट करी जाती है, तो जो हिल स्लोप्स होते हैं, हिली एरियाज होते हैं, उसमें मेनली कल्टीवेट करी जाती है। There is some difference between them regarding their cultivation, लेकिन इसमें एक थोड़ा सा डिफरेंस होता है दोनों में। कल्टीवेशन से रिगार्डिंग अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा डिफरेंस होता है इन दोनों में। अब आपको बताना है यहाँ पर जो स्टेटमेंट दिए हैं उनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। कौन सा यहाँ पर पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला स्टेटमेंट कहा गया है coffee plant requires a hot and humid climate of tropical areas. देखिए कॉफ़ी जो रिक्वायरमेंट है कॉफ़ी प्लांट को, वो हॉट, गर्म और ह्यूमिड, ह्यूमिड मतलब जहाँ पर नमी रहती है, मॉइस्चर रहता है, वो रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। और मेनली जो एरियाज़ हैं कहाँ पाए जाते हैं, ट्रॉपिकल एरियाज़ में ये एरियाज़ पाए जाते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन टी जो है, चाय जो होती है, उसको ट्रॉपिकल एरियाज़ और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ दोनों में ही ग्रो किया जा सकता है। तो ये जो स्टेटमेंट है बिल्कुल ही सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया है। सेकेंड ऑप्शन देखिए, सेकंड क्या कह रहा है, coffee is propagated by seeds but tea is propagated by stem cuttings only. तो जो, अ, कॉफ़ी है उसको तो किससे प्र-, प्र-, मतलब इससे किससे प्रोपोगेट किया जाता है, सीड से। लेकिन टी अगर आप देखेंगे तो उसमें कहा गया है सिर्फ स्टेम कटिंग से ही क्या प्रोपोगेट किया जाता है, तो ये चीज़ यहाँ पर गलत है, ठीक है। ये जो स्टेटमेंट दिया है गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर जो कॉफ़ी और टी है ये दोनों के दोनों जो होते हैं इनको स्टेम कटिंग से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं और सी से सीड से ही प्रोपोगेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसलिए ऑप्शन वाला गलत हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, with reference to soil conservation consider the following practices. तो यहाँ पर सॉइल कंजर्वेशन से रिलेटेड कुछ प्रैक्टिसेस दी गई हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है, कौन से मेथड इसमें अप्लाई होते हैं सॉइल कंजर्वेशन के भारत में। तो सॉइल कंजर्वेशन के लिए क्रॉप रोटेशन होता है, बिल्कुल ठीक है, सैंड फेंसेस भी लगती हैं, टेरेसिंग भी होती है और विंड ब्रेक्स भी होता है। तो इसमें चारों के चारों सही हैं, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे आते हैं। थर्टी सिक्स में कहा गया है अदर देन जट्रोफा करकास। देखिए जट्रोफा करकास को छोड़ के why is Pongamia pinnata also considered a good option for production of biodiesel in India. तो भारत में पोंगैमिया पिनाता जो है उसको भी यूज़ किया जाता है। आपको बताना है ऐसा क्यों किया जाता है, इसको, इसका यूज़ करने का कारण क्या है। तो देखिए पहला ऑप्शन क्या दिया गया है, Pongamia pinnata grows naturally in most of the arid regions of India. तो भारत के जो एरिड रीजन्स है वहाँ पे भी ये ग्रो हो सकता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड कह रहा है the seeds of Pongamia pinnata are rich in lipid content which is nearly half is of which nearly half is oleic acid. तो ये भी सही है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। जो पोंगामिया पिनाता है वो बहुत ज़्यादा रिच होता है लिपिड कंटेंट में, और उस लिपिड कंटेंट में जो आधे से ज़्यादा होता है वो क्या होता है, ओलिक एसिड होता है। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो both 1 and 2 are correct हो जाएगा। ठीक है, वही चीज़ देखिए नीचे एक्सप्लेन भी करिए, उसको आप लोग देख सकते हैं। तो देख लेते हैं, Pongamia pinnata is adaptable to arid zones. Arid zones वो होते हैं जहाँ पर पानी बहुत कम होता है, डेजर्ट एरियाज मेनली होते हैं, बहुत गर्म होता है। And has varied habitation, habitat distribution and able to grow in variety of soil. और ये अलग-अलग वैरायटी ऑफ सॉइल में ग्रो हो सकते हैं, ये सबसे अच्छी बात है। It is native to humid and sub tropical, sub tropical, तो कोई ह्यूमिड एनवायरनमेंट में भी उग जाएगा और सब ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में भी ये ग्रो कर जाता है। ठीक है, अलॉन्ग कोस्ट, जो कोस्ट पे भी उग सकता है, रिवर बैंक जो होते हैं भारत के उसमें भी उग सकता है। ठीक है, म्यांमार में भी होता है, और साथ ही साथ ये नाइट्रोजन फिक्सिंग ट्रीज़ होती हैं, तो ये आपको समझना है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है when the bark of tree is removed in a circular fashion. तो देखिए अगर आप किसी भी ट्री की बार्क को सर्कुलर फैशन में रिमूव कर दें और कहाँ पर, उसके बेस के पास में, जो ट्री का बेस है उसके पास में अगर उसको रिमूव कर दिया जाए तो उस पेड़ जो होगा वो धीरे से जल्दी सूख जाएगा, ठीक है, और डेड हो जाएगा। आपको बताना है इसके पीछे जो रीज़न क्या है, वो रीज़न आपको बताना है। तो रीज़न इसका बहुत सिंपल सा है। रीज़न ये है कि जो रूट्स होते हैं उसमें से एनर्जी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि जो फ्लोएम होता है वही टूट जाता है। ठीक है, क्योंकि फ्लोएम कहाँ पर होता है, तो फ्लोएम अगर आप देखेंगे, phloem layer of tissue just below the bark is responsible for carrying food from leaf to roots. तो देखिए लीफ से रूट्स तक, अ, फ-, फूड को कैरी करने का काम कौन कर रहा है, ये मेनली फ्लोएम कर रहा है। ठीक है, फ्लोएम क्या करता है, responsible for carrying food from leaf to roots. ठीक है, अब लीफ से रूट्स तक जो भी फूड पहुंच रहा है वो किस वजह से पहुंच रहा था, फ्लोएम की वजह से पहुंच रहा था। अब जब आपने फ्लोएम को काट दिया, फ्लोएम कहाँ प्रेजेंट था, बेस के पास ही तो प्रेजेंट था। आपने जब उसको कट कर दिया तो वो आगे मतलब जो भी न्यूट्रिएंट्स पहुंच नहीं पाएंगे और जो रूट्स होंगे वो डेड हो जाएंगे और प्लांट भी अल्टीमेटली डेड हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग ऑर्गेनिजम्स। कुछ ऑर्गेनिजम्स दिए गए हैं, जैसे अब यहाँ पूछा क्या गया, some species of which of the following kinds of organism are employed as biopesticides. अब आपको बताना है बायोपेस्टिसाइड्स की तरह कहाँ किसको किसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो बायोपेस्टिसाइड्स में कौन-कौन इसमें यूज़ किया जा सकता है, ये आपको इसको क्वेश्चन में बताना है। तो बायोपेस्टिसाइड में बैक्टीरिया यूज़ किया जा सकता है, फंजाई यूज़ किया जा सकता है, फ्लावरिंग प्लांट्स भी यूज़ करे जा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो 1, 2 एंड 3 तीनों तीनों सही हैं। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन में कहा गया कंसीडर द फॉलोइंग ऑर्गेनिजम्स। आपको कुछ ऑर्गेनिजम्स दिए गए हैं, इनके बारे में बताना क्या है, which of the following are used as bio fertiliser, और बायो फर्टिलाइज़र की तरह इसको कौन यूज़ किया जाएगा, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो बायो फर्टिलाइज़र मेनली अगर आप देखेंगे तो एगेरिकस नहीं यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, नॉस्टॉक को यूज़ कर सकते हैं, स्पाइरोगायरा भी नहीं यूज़ किया सकता है। तो इसमें सेकंड ऑप्शन सही है सिर्फ, तो इसमें बी ऑप्शन इज़ करेक्ट।
ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्टी क्वेश्चन क्या कह रहा है, fruits stored in a cold chamber exhibit longer storage life because. तो देखिए जो फ्रूट्स होते हैं, जो फल होते हैं, जब इनको ठंड में स्टोर किया जाता है, जैसे फ्रिज में स्टोर किया जाएगा, कोल्ड स्टोरेज में स्टोर किया जाएगा, तो इसकी जो स्टोरेज लाइफ होती है वो बढ़ जाती है। ऐसा क्यों होता है, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है। ऐसा होता इसलिए है क्योंकि जो रेट ऑफ रेस्पिरेशन होता है फ्रूट्स का वो रिड्यूस हो जाता है। अब इसके बारे में पूरी कहानी पढ़ लेते हैं, क्या ऐसा हो, क्यों होता है। तो फ्रूट्स रेस्पायर करते हैं, आपको पता है फ्रूट्स में रेस्पिरेशन होता है, और रेस्पिरेशन से होता क्या है कि इथाइलिन गैस जो है वो रिलीज़ होती है, जो राइपनिंग में मतलब फ्रूट को पकाने में मदद करती हैं। ठीक है, अब जब इसको कोल्ड स्टोरेज में रख दिया जाता है, जब फ्रूट को कोल्ड स्टोरेज में रख दिया जाता है, तो इथाइलिन का जो प्रोडक्शन होता है वो कंट्रोल आता है, मतलब वो धीमा हो जाता है, जिसकी वजह से फ्रूट्स की जो शेल्फ लाइफ होती है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। सिंपल सी बात है। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्टी वन, देखिए क्या कह रहा है, many transplanted seedling do not grow because. देखिए जब आप किसी पेड़ को एक जगह से निकाल के, जैसे मान लीजिए छोटा सा पौधा है उसको एक जगह से निकाल के दूसरी लगाते हैं, तो आपने देखा होगा कि अक्सर वो ऐसा होता है कि वो वहाँ दूसरी जगह जाके उगता नहीं है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बहुत छोटे छोटे से हेयर लाइक उसमें रूट्स होते हैं, वो टूट जाते हैं, ठीक है, और उसकी वजह से वो नहीं उग पाते हैं। तो यहाँ पर new soil does not favour, ये गलत है। Most of the root hair grip the new soil too hard, ये भी गलत है। आर लॉस्ट ड्यूरिंग ट्रांसप्लांटेशन, ये आपका सही है। तो इसमें सी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन आप पढ़ लीजिए। Most of the root hairs are lost during transplantation, मतलब जब एक पेड़ को एक जगह से ट्रांसप्लांट दूसरे किया जा रहा है तो बहुत सारे जो रूट होते हैं छोटे छोटे, मतलब बहुत पतले पतले थे रूट फाइबर्स होते हैं, वो टूट जाते हैं। वही चीज़ यहाँ पर एक मतलब एक्सप्लेन भी करी है, शॉक की वजह से टूट जाते हैं, ठीक है, तो जिसकी वजह से वो आगे चल के ग्रो नहीं कर पाते हैं दूसरे सॉइल पे। नेक्स्ट पे आते हैं फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन, देखिए क्या कह रहा है, which of the following leaf modification occur in desert areas to inhibit water loss. तो वाटर लॉस को कम करने के लिए पेड़ों में जो डेजर्ट के प्लांट्स होते हैं उनमें कैसी कैसी लीफ में चेंजेस आते हैं आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो हार्ड एंड वैक्सी लीव्स आती है, बिल्कुल ठीक है, tiny leaves and no leaves होती है, ये भी सही है। थॉर्न्स आते हैं इंस्टेड ऑफ लीव्स, ये भी सही है। तो इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ऑप्शन जो हैं दे आर करेक्ट, ठीक है। तीनों चीज़ें आती हैं डेजर्ट प्लांट्स में, जिससे जो रेट ऑफ इवापोरेशन होता है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं फोर्टी थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, which one of the following is the process involve in photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस में कौन सा प्रोसेस इन्वॉल्व है ये आपको बताना है। तो इसमें होता क्या है कि जो फ्री एनर्जी होती है वो कन्वर्ट हो जाती है पोटेंशियल एनर्जी में और वो स्टोर हो जाती है। तो free energy is converted into potential energy and stored, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन में कहा गया which one of the following group of plant domesticated in new world and introduced into old world. देखिए डोमेस्टिकेटेड मतलब उसको रखा गया है या डोमेस्टिकेट किया गया है, पालन पोषण किया जाता है नए वर्ल्ड में आज के ज़माने में, लेकिन उसका इंट्रोडक्शन कब हो चुका था, तो ओल्ड वर्ल्ड में उसका इंट्रोडक्शन हो गया था। ऐसे कौन कौन से पेड़ हैं ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो इसमें मेनली को टोबैको आ जाएगा, तम्बाकू आ जाएगा, कोको आ जाएगा और रबर आ जाएगा। तो इसमें ए ऑप्शन जो है that will be the correct answer. तो टोबैको भी है ऐसा पेड़, ठीक है, कोकोआ भी है और रबर भी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, हमारा आज का आखिरी सवाल है, एक और बचा है इसके बाद बस, ठीक है। इसमें कहा गया recently there was a growing awareness in our country about importance of Himalayan nettle Gildania diversifolia. तो देखिए एक, एक यहाँ पर वैरायटी दी गई है गिल्डानिया डाइवर्सिफोलिया। अब आपको बताना है इसमें ऐसा क्या खास है जिसकी वजह से इसके लिए बहुत ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट करी गई थी। इससे होता क्या है, इससे टेक्सटाइल फाइबर बनाया जाता है, ठीक है, टेक्सटाइल्स बनाए जाते हैं, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए क्या कह रहा है, एक और बच रहा है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following statement are correct regarding general difference between plant and animal cell. तो प्लांट और एनिमल सेल से रिलेटेड आपको बताना है कौन सा डिफरेंस होता है जो यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो पहला देखिए, पहला क्या कह रहा है, plant cell have cellulose wall while animal cell do not, बिल्कुल सही है। सेकंड में कहा गया plant cell do not have plasma membrane unlike animal cell which do, ये गलत है। थर्ड कह रहा है mature plant has a one large vacuole while animal cell, ये सही है। तो पहला और तीसरा जो है इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें C option is correct. Next पे आते हैं 47, तो ये हमारा आज का आखिरी सवाल है। इसमें कहा गया according to India's national policy on biofuels, तो बायो, बायोफ्यूल्स की जो नेशनल पॉलिसी आई थी उससे रिलेटेड आपसे पूछा गया ऐसे कौन-कौन से रॉ मटेरियल हैं जिससे बायोफ्यूल बनाया जा सकता है। तो ऐसे जो रॉ मटेरियल है वो कौन से हैं, तो कसावा है, बिल्कुल ठीक है। इसके बाद डैमेज्ड वीट ग्रेन भी होती हैं, ये भी सही है। इसके बाद अगर थर्ड देखें ग्राउंडनट सीड से नहीं बनाया जा सकता, हॉर्स ग्राम से नहीं बनाया जा सकता है, रॉटन पोटैटो से बनाया जा सकता है और साथ ही साथ शुगर बीट से बनाया जा सकता है। तो इसमें 1, 2, 5 और 6 सही हो जाएगा। तो इसमें ए ऑप्शन इज़ करेक्ट। तो ये हमारे पास कुछ क्वेश्चंस थे जो botany के इंपॉर्टेंट जनरल साइंस के क्वेश्चंस थे बायोलॉजी से रिलेटेड, जो आपके competitive exams में ज़रूर पूछे जा सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल thank you very much, good bye, जय हिंद।